हेलो एबरिवन, वेलकम बेक टो अबर चैनल जीटी फिल्म, तो आज की इस लाइपस्टाइल बीडियो में हम बात करने वाले हैं, और जानेंगे इन से जुड़ी कुछ ऐसी बातों को, जिनको साइद आप नहीं जानते हों, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेयर करना, अगर आप नाइरा बैनर जी के फैन हो, तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, इनका रियल नेम है मदुरिमार्ट बैनर जी, और निक नेम है नाइरा, प्रॉपिशन से एक्टरस एन मॉडल है, इनका जनम 14 मई 1987 को मुम्मी माराइस्ट इंडिया में हुआ था, और 2023 के साब से आज इनकी एस 36 एर हो चुकी है, अब इनकी फिजिकल स्टेटस के बारे में देख लेते हैं, तो इनकी हाइट लगबग 5 फूट एन 7 इंचीज है, इनका आई किलर डाग ब्राउन और हे किलर ब्लैक है, और ये नेशनल टीशे इंडियन हैं, और रिलियन से हिंदू हैं, आव इनके एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं, तो नाईरा ने अपने इस्कूल की पढ़ाई कनोशा कनवेंट हाई स्कूल मुंबई से की, और साथ ही अपने कॉलिज की पढ़ाई परवीन गांदी कॉलिज ओफ लॉय मुंबई से की, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में इन्होंने बैचलर ओफ लेजिस्टेशन लौ एलल वी की हुई है, नाईरा ने बहुत कम उमर में अपनी मा से हिंदूस्तानी क्लासिकल मुजिक और गजल सी की, और साथ ही बच्चों के गाने भी गाती थी, और वह कथक डांस टेनर भी ह अब इनके केरियर के बारे में देख लेते हैं, नाईरा ने डारेक्टर जीवीर अईयर की रामायन पर आधारित फिल्म से अपने फिल्मी केरियर की शुरुवात की, जिसमें उन्हें सीता की भूम का निभानी थी, लेकिन डारेक्टर की अचानग मित्यू के कारण ये फिल 2017 मैं फर्स टाइम टीवी में डेब्यू किया था, इन्होंने फिर कोई हैसे जिसमें इनका करेक्टर सालुकर था, और वहीं 2009 में इन्होंने तेल को मूवी में डेब्यू किया था, आ ओकाडू से, उसी साल में उन्होंने अपनी नैस तेल को मूवी में भी काम किया, जिसका नाम था सारा गाड़ा का पेशू इसके बाद इन्हों ने हिंदी मूवी टॉस एप फिलिफ और डिसाइड से बॉलिवुड में कदम रखा जिसमें उन्हों ने सेरी की भूम का निवाई नायरा ने तेलगू कनड मलियालम और तमिल जैसी विविल लेंगवेज की फिल्मों मे काम किया है, first time economy movie में डेबउ किया था इन्होंने सवारी 2 से जो कि 2014 में आई थी, वहीं first time मलियालम फिल्म में डेबउ किया, कोधारा से जो कि उसी साल में ही आई थी और first time तमिल मूवी में डेबउ किया था इन्होंने, अंबाला से जो की 2015 में आई थी और इसके साथ इनोंने करना टीवी में भी काम किया है सीरियल कदमबरी से और साथ इसाथ इनोंने हिंदी मूवी बन नाइन स्टेंड एन कमाल धमाल माला माल में भी काम किया और इसे असिस्टेंड डारेक्टर इनोंने अजर मूवी में काम किया था डारेक्टर टोनी डिसुजा के साथ और इनोंने कापी सारे सीरियलों में भी काम किया जिनके नाम है दिबडेस्टी, एसक्यूज मेडाम, रक्षवंदन, रसल अपने भाई की ढाल, पिसाचनी और अब ये साल दोजा तेश में कलस्टीवी के स्टन्ट वेस रियल्टी शो फियर फेक्टर खत्रों के खिलाडी सीजन 13 में भी है तो हमको कॉमेंट करके बताना कि ये आपको कैसी लगती है और इस वारी खत्रों के खिलाडी सीजन 13 का बिनर कौन बनेगा और साथी साथ ये डिफरेंट मैगजिन जैसे टूलेप आदी के कवर पर भी फीचर हो चुकी है और साल 2016 में नायरा ने अपना नाम मतुर्मा बैनर्जी से बदल कर नायरा बैनर्जी कर लिया था अब इनकी फैमिली से मिल लेते हैं तो इनके फादर का नाम पितवी राजबर्मास है इनकी मदर का नाम परनीता पैनर्जी है और एक इनके ब्रॉदर भी है जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हो मेरिटल इस्टेटल देख लेते हैं तो ये अनमेरिट हैं और करेंट इंटरनेट पर ऐसे रूमर है कि ये करन खनना को डेट कर रही है जो की प्रॉफिशन से एक टेलीविजन एक्टर हैं अब इनकी होबी के बार में देख लेते हैं तो इनको singing and dancing कापी पसंद है अब इनके फेवरिट तिंग्स देख लेते हैं तो इनके फेवरिट कलर हैं white and blue फेवरेट फूर है किच्चिकेन दम बिर्यानी, सूसी, फेवरेट सिंगर हैं गीता मादुरी, हनी शिंग, फेवरेट एक्टर से करीना कपूर, प्रेंगा चोपडा, फेवरेट एक्टर हैं अमिता वच्चन, शारुक खान, अब इनके हाउस के बारे में देख लेते हैं कि य अब इनकी inkمن banking के बारे में देख लेते हैं तो हम आपको बतादें ये लगभग 80 अशीज से लेके, 1 लाग पर एपिसोट चार्ज करती हैं, साती-साथ एक मूवी में काम करने का लगवग एक करोड़ पे चार्ज करती हैं साथी साथ इनकी नेटवर्ट देख लेते हैं तो हम आपको बता दें इनकी टोटल नेटवर्ट लगवग 15 करोड़ पे है तो ये थी नायर अव एनरजी की लाइफ स्टैल बीडियो आई होब आपको बीडियो पसंद आई होगी अगर बीडियो पसंद आई हो तो बीडियो को एक लाइक जरूर करना थैंक्स पर वाचेंग